दोस्तों, महाराष्ट्र में यूबीटी पक्ष के प्रमुख उद्धव ठाकरे ने कुछ ऐसे सवाल किए हैं जो आरएसएस के सामने उन्होंने कुछ सवाल उठाए हैं। और साथ ही साथ आरएसएस चीफ जो है मोहन भागवत, उनसे भी कुछ सवाल पूछे हैं उद्धव ठाकरे ने। और ये सवाल जो है वो BJP को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएँगे। दोस्तों, उन्होंने क्या सवाल पूछे हैं और क्यों BJP को ये सवाल पसंद नहीं आएँगे और इन सवालों के पूछने के पीछे उद्धव ठाकरे की सोच क्या है, साथ ही साथ इसके राजनीतिक समीकरण क्या है, इसके अटकलें क्या है, क्या इसके मायने हैं, इस पर भी हम चर्चा करेंगे दोस्तों, क्योंकि महाराष्ट्र के चुनाव सर पर हैं और इस बार लड़ाई बहुत तगड़ी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष कुमार सिंह और आप देख रहे हैं 4 PM Maharashtra. दोस्तों, क्या आप BJP के हिंदुत्व से सहमत हैं? ये सवाल पूछा है उद्धव ठाकरे ने मोहन भागवत से। जी हाँ दोस्तों, इस सवाल के पूछे जाने पर यह सवाल पब्लिक प्लेटफॉर्म पे पूछा गया है, बहुत सारे लोगों के सामने पूछा गया है। संबोधन के दौरान उद्धव ठाकरे ने यह सवाल उठाया है। आपको बता दें कि रामटेक में वहां बहुत सारे लोग जमा थे और उनके कार्यकर्ता भी वहां मौजूद थे, जहां उद्धव ठाकरे ने कई सारे सवाल खड़े किए कि उनके पार्टी को तोड़ा जा रहा है, उनके पार्टी को निशाना साधने के लिए नागपुर में एक बड़ी मीटिंग हुई है। और देश के गृह मंत्री अमित शाह जब नागपुर पहुंचे थे तो वहां बंद कमरे में कई निर्देश भी दिए गए हैं कि उद्धव ठाकरे और शरद पवार की पार्टी को तोड़ा जाए, नेताओं को तोड़ा जाए। अब उद्धव ठाकरे ने सीधा सवाल किया है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत से। उन्होंने पूछा है कि भाजपा के इस हिंदुत्व से क्या आप सहमत हैं जिसमें अन्य दलों को तोड़ना और विपक्षी नेताओं को अपने पाले में शामिल करना है। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके उद्धव ठाकरे ने कई सवाल किए। आगामी चुनाव सत्ता के लिए नहीं बल्कि महाराष्ट्र को लूट से बचाने के लिए है, ये बात उद्धव ठाकरे ने कही है। और लोगों से महाविकास अघाड़ी को भारी जीत दिलाने और रामटेक लोकसभा क्षेत्र में सभी विधानसभा क्षेत्रों में जीत सुनिश्चित करने के लिए भी अपील की है। अब दोस्तों, ये बात मैंने आपको बता दी जो रामटेक में संबोधन के दौरान उद्धव ठाकरे ने उठाए हैं और साथ ही साथ उन्होंने जो सवाल पूछे हैं आरएसएस से, मोहन भागवत से। दोस्तों, लोकसभा चुनाव आपको याद होगा, लोकसभा चुनाव के जब रिजल्ट्स आए थे तो उस दौरान रिपोर्ट्स आई थी, कई सारे रिपोर्ट्स आई थी कि आरएसएस की तरफ से कई सारे फीडबैक BJP को दिए गए थे और जो कार्यकर्ता हैं आरएसएस के, जो जमीन लेवल पे काम करते हैं, उनकी तरफ से भी कई सारे फीडबैक BJP को दिए गए थे। लेकिन BJP के जो शीर्ष के नेता हैं उन्होंने इन बातों को अनसुना किया, जिसकी वजह से हमने देखा कि BJP के कई कार्यकर्ता भी नाराज दिखे। और बहुत सारी खबरें आई दोस्तों, कोई एक दो नहीं, कई सारी ऐसी खबरें आई कि आरएसएस जो है वो BJP से नाराज चल रहा है। ये मैं लोकसभा चुनाव के दौरान की बात कर रहा हूं दोस्तों।
और फिर उसके बाद BJP के कई आला नेताओं ने, बड़े नेताओं ने यह कहा कि अब उन्हें आरएसएस की ज़रूरत नहीं है। ये आपने भी खबर पढ़ी होगी, पुरानी खबर है, अब क्या नाम लेना और क्या डिटेल में जाना है इसमें। लेकिन दोस्तों, उस दरमियान ये लगातार चीज़ें देखी गई कि BJP और आरएसएस के बीच दूरियाँ बढ़ी। कई सारे चैनल्स ने इस पर रिपोर्ट किया, कई सारे ये खबरें आई। अब जब ये पूरी जर्नी हुई है, उसके बाद हमने देखा कि देवेंद्र फडणवीस लगातार नागपुर का दौरा कर रहे थे। लगातार BJP के नेताओं की आरएसएस के जो संघ के प्रमुख जो है उनके साथ में मीटिंग चल रही थी और आपसी मतभेद को कम करके विधानसभा चुनाव या आने वाले चुनाव को कैसे जीता जाए उस पर काम करने की रणनीति बन रही थी। उस दरमियान देखा गया कि महाराष्ट्र के महायुति के कई नेता भी नागपुर पहुँचे और वहाँ मीटिंग हुई। अब हाल ही में अमित शाह भी वहाँ पहुँचे थे और इन तमाम मीटिंग को लेकर के जो अमित शाह ने की है BJP के नेताओं के साथ, महायुति के नेताओं के साथ, इन्हीं मीटिंग्स को लेकर के उद्धव ठाकरे अब निशाना साध रहे हैं अमित शाह पर। लेकिन जो उन्होंने सवाल किया है आरएसएस से, आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत से, इसका जवाब क्या मोहन भागवत देंगे? उद्धव ठाकरे ने भरे मंच से यह सवाल किया है कि जो हिंदुत्व की बात BJP करती है या जिस हिंदुत्व की बात जो है वो आरएसएस करते हैं, क्या उनके हिंदुत्व एक है? अगर एक है तो क्या उस हिंदुत्व को सपोर्ट करते हैं जिसमें दूसरी पार्टियों को तोड़ना, उनके नेताओं को तोड़ के अपने दल में शामिल करना, इस तरीके की राजनीतिक एक्टिविटी जो है, जो हिंदुत्व के नाम पर चुनाव लड़ते हैं और इस तरह की एक्टिविटी करते हैं, क्या उससे ये सहमत है? बहुत बड़ा सवाल उद्धव ठाकरे ने किया है दोस्तों। अब इसका जवाब BJP के नेता देंगे या आरएसएस की तरफ़ से आएगा, इसका इंतज़ार अब सभी को है, क्योंकि उद्धव ठाकरे दोस्तों बखूबी ये बात जानते हैं कि महाराष्ट्र में हिंदुत्व का वो मुद्दा जो BJP की तरफ़ से या बात करें तमाम नेताओं की तरफ़ से BJP के, जो बाकी स्टेट में जिस तरीके से किया गया, वो हिंदुत्व का मुद्दा महाराष्ट्र में उस तरीके से नहीं चला दोस्तों। क्योंकि उद्धव ठाकरे की जो यूबीटी पक्ष है वो खुद भी कहीं ना कहीं हिंदुत्व के मुद्दे पर जो है पहले बात करती रही और अभी भी करती रही है। लेकिन एक इमेज जो उद्धव ठाकरे ने बदली है वो अलग तरीके से बदली है, जिसमें वो सभी को साथ लेकर चलने की बात करते हैं। लेकिन अभी भी जो एकनाथ शिंदे की शिवसेना या BJP है वो हिंदुत्व की बात करती है और इसीलिए इस हिंदुत्व के मुद्दे को लेकर के उद्धव ठाकरे ने सवाल खड़े किए हैं आरएसएस के सामने और BJP के ऊपर निशाना साधते हुए सवाल पूछा है आरएसएस से। अब देखिए दोस्तों, विधानसभा चुनाव एकदम नजदीक है और सभी को पता है कि महाराष्ट्र में मुद्दे, जो मेन मुद्दे हैं, जिसमें किसानों की बात होनी है, जिसमें आरक्षण की बात होनी है, जिसमें जो खराब सड़कें हैं, जो पिछले तीन चार महीने से मुद्दे गरमाए हुए हैं, उसकी बात होनी है, बेरोजगारी की बात होनी है, महाराष्ट्र के इंटीरियर में जो युवा है, नौकरी ना होने की वजह से वो जो पलायन कर रहे हैं, उसकी बात होनी है, जल संकट की बात होनी है। किसानों की हालत हमने देखी थी जून में, किस तरीके से मई जून में किस जद्दोजहद से वो गुजर रहे थे, जिसकी बात शरद पवार बीच में करते नजर आए थे और महाराष्ट्र सरकार को लेकर के घेरा गया था शरद पवार की तरफ से, कांग्रेस ने भी घेरा था।
तो ये मुद्दे मैं इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों क्योंकि इन मुद्दों के बाद, इन मुद्दों पर बात होगी, लेकिन आपको पता है कि चुनावों में मुद्दों को ढकने के लिए बेबुनियादी अलग थलग तरीके से जो है वो बयानबाजी की जाती है। मुद्दों को दबाने के लिए, मेन मुद्दों को दबाने के लिए नेता अंट शंट भी जो है वो बोलना शुरू करते हैं दूसरे खिलाफ और अलग अलग तरीके से बयान देते हैं। और क्योंकि एक प्रमुख नेता जिसको लाखों लोग फॉलो कर रहे हैं, जब वो उटपटांग ढंग से बयानी, बयानबाजी करता है तो वो सुर्खियां बनती है कि उन्होंने ऐसा बोला, उन्होंने वैसा बोला, और दूसरे पक्ष के नेता भी उसको घेरने के लिए उनके बयानों को, गलत बयानों को लेकर के बयानबाजी करते हैं। और इन सब के बीच जो मेन मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं फिर सेकेंडरी होने, होते हुए दिखाई देते हैं। ये मैं बात इसीलिए कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि लोकसभा चुनाव में हमने देखा महाराष्ट्र में कि किस तरीके से एमवीए की तरफ से जो मुद्दे थे वो उठाए गए, लेकिन जो मौजूदा सरकार उनकी तरफ से कई सारी ऐसी बातें कही गई जो मुद्दों से संबंधित नहीं थे। अलग अलग तरीके से बातचीत हुई, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्र में आए हो तो उन्होंने भी अलग अलग तरीके से बातें की, जो महायुति के नेता थे उन्होंने भी अलग अलग तरीके से बातें की। और इसीलिए इस बार जो महायुति के नेता हैं वो अभी तक उनकी बयानबाजी आप देखेंगे तो हिंदुत्व को लेकर के, और पिछले कुछ दिनों से हमने देखा कुछ उटपटांग बयानबाजी की थी, इसके बाद कांग्रेस के नेताओं ने भी कहा था कि उन्हें क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता, उन्हें क्यों नहीं बर्खास्त किया जाता, तो ऐसी बयानबाजी देखने को मिलेगी। लेकिन ये तमाम उदाहरण मैंने इसलिए दिए क्योंकि जो यूबीटी पक्ष के प्रमुख हैं उद्धव ठाकरे, वो इसलिए बार बार ये कह रहे हैं क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो बातें उन्होंने उठाई थी वो दोबारा से उन्होंने उठानी शुरू कर दी है। और विधानसभा चुनाव क्योंकि दूर नहीं है, इसीलिए विधानसभा चुनाव में उद्धव ठाकरे बखूबी जानते हैं कि जो फैक्टर लोकसभा चुनाव में काम किए थे वो फैक्टर्स विधानसभा चुनाव में भी काम करेंगे, क्योंकि जनता वही है, महाराष्ट्र वही है, नेता वही है, और इस बार भी लड़ाई जो है वो महाराष्ट्र की सत्ता के लिए है। तो ये तमाम बातें जो है वो मैंने आप तक पहुंचाई, जो सवाल खड़े किए उद्धव ठाकरे ने वो मैंने आपको बताई। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, फिर लौटेंगे तो बात करेंगे महाराष्ट्र की किसी बड़ी खबर पर। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए 4 PM Maharashtra, और मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।